तो गाइस मैं हूं आयुष, आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में जहाँ पे हम बात करेंगे ड्रू मैकिंटायर और CM Punk की। भाई धूप हो रही है, फाइनल वीडियो जो कि आपको यहाँ पहाड़ों में से देखने को मिल रही है। क्या कमाल का व्यू है। और मैं नहीं चाह रहा था कि मेरी आंखें बार बार बंद होती रहें कैमरा पे, तो मैंने चश्मा पहन लिया। भाई कोई ये स्टाइल वाइल की बात नहीं है, लेकिन क्या थ्योरीज हो सकती हैं ड्रू मैकिंटायर और CM Punk का जो अटैक हुआ उसके पीछे क्या रीजंस रह सकते हैं, सारी वो डिस्कस करेंगे, उनके बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। आप एंड तक जरूर देखते रहें, लाइक बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें और सब्सक्राइब बटन दब जाना चाहिए because the content will just keep getting better on Wrestle India. तो पहली थ्योरी पे आते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट करे, और वो सिंपल ये हो सकती है कि ड्रू मैकिंटायर ने CM Punk को अटैक किया, दैट्स इट दैट्स इट. कोई ओवर थिंक करने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। स्टोरी लाइन थी, ड्रू मैकिंटायर ने CM Punk को अटैक करा, बुरे तरीके से मार दिया, और ये है पहली थ्योरी। तो इसमें कुछ ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत भी नहीं है, आई थिंक काफ़ी क्लियर है। सेकंड और इंटरेस्टिंग थ्योरी है कि टोंगन्स ने CM Punk को अटैक किया, और टोंगन्स ने CM Punk को अटैक क्यों किया? बिकॉज वो उनके शो पे आए और CM Punk ने बहुत सारी ऐसी बातें बोली, बेइज्जती करी उनकी, और Drew McIntyre काइंड ऑफ एक कॉन्ट्रैक्टर की तरह काम कर रहे थे बिकॉज उन्होंने अपना कॉन्ट्रैक्ट जो है यहाँ पे दिया और उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया टोंगन्स को अटैक करने का CM Punk को, और तभी पॉल हेमन को यहाँ पे ऑर्डर दिया जाता है सोलो सिकोआ की तरफ से कि तुम जाके बताओ टोंगन्स को कि उसको ये अटैक करना है CM Punk को। लेकिन क्या वो एक्चुअली में बोला गया फिर नहीं, वो हमको कभी पता नहीं लगा। लेकिन आई थिंक उस ऑडियो को तभी वहाँ पे Smackdown में कट करा गया था बिकॉज कहीं ना कहीं दैट इज़ द पॉसिबिलिटी कि टोंगन्स ने ही CM Punk को अटैक किया था, और पॉल हेमन को इसलिए बताया गया बिकॉज पॉल हेमन बाद में भी Smackdown में बोलते हैं बैक स्टेज सोलो सिकोआ को कि भाई मेरी एक अलग लेवल की रिस्पेक्ट है CM Punk के लिए, और वो ये भी कहते हैं कि तुम चाहते हो मैं ये मैसेज जाके टोंगन्स को बताऊं, बिकॉज पॉल हेमन के दिमाग में तो ये बात आई होगी ना कि भाई ये तो एक ऐसी चीज़ है जो कि CM Punk को अगर अटैक कराना है तो पॉल हेमन से छुपाएंगे सोलो सिकोआ, ये तो उन्हीं को बता रहे हैं कि भाई जाके बोलो टोंगन्स को कि उन्हें अटैक करना है। तो ये बहुत सेकंड थ्योरी इंटरेस्टिंग हो सकती है। लेकिन थर्ड थ्योरी जो है वो सबसे वाइल्ड है। थर्ड थ्योरी ऐसी है जिसके बारे में हमने चैनल पे पहले भी बात करी है, लेकिन उतनी ये पॉसिबिलिटीज़ की होने की कम है काफ़ी, because I don't think W W इस डायरेक्शन में जा रही है, जाएगी तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। और वो ये हो सकता है कि ये अटैक करा CM Punk के ऊपर Wyatt Sick 6 ने। अब इसका कोई प्रूफ नहीं है मेरे पास, इसका कोई मेरे पास ऐसा कोई इमेज नहीं है, कोई वीडियो नहीं है आपको दिखाने के लिए कि मैं बोलूँ भाई ये रीज़न है, लेकिन थ्योरी है और थ्योरी को थ्योरी की तरह समझाना चाहिए। और थ्योरी को यहाँ पे मैं ये बोल के समझा सकता हूँ कि भाई देखो, जब CM Punk पे अटैक हुआ वो अरीना के बाहर थे, शटर के बाहर, अंदर नहीं, और टोंगन्स और सोलो सिकोआ ये सब लोग तो ऑब्वियसली अरीना के अंदर थे, हमें दिखाए गए थे शो पे, लेकिन CM Punk भी तो अरीना के अंदर थे, तो वो बाहर कैसे चले गए? तो ये चीज़ जो है जबकि इतनी लॉजिकल नहीं है, लेकिन क्योंकि CM Punk अरीना के बाहर थे, वो लॉजिक कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रूव कर सकता है कि इसलिए Wyatt Sick 6 ने उनको अटैक किया और इसलिए वो अरीना के बाहर मिले गए। और क्योंकि सिक्योरिटी इतनी टाइट कर दी गई थी निक ऑल्डिस की तरफ से already to stop Wyatt six six from coming to SmackDown, इसलिए CM Punk को बाहर ले जाके अटैक किया था कि किसी को कुछ पता भी ना लगे। और Drew McIntyre वहां पे क्यों खड़े थे वैसे? Because Drew McIntyre ends up being the leader of Wyatt six six. अगर वो थ्योरी अभी भी यहाँ पे है कि सबके पीछे जो मास्टर माइंड है वो Drew McIntyre है, एक ऐसा बंदा जो ना ही सिर्फ अपनी चैंपियनशिप को वापस जीतना चाहता है बल्कि पूरा कंट्रोल करना चाहता है इस रोस्टर के ऊपर, दिखाना चाहता है कि मुझसे ऊपर कोई नहीं है, वो अकेला वो नहीं कर सकता, उसको एक फैक्शन की ज़रूरत है और एक ऐसी फैक्शन जो कुछ काम करके गायब हो जाए और पता भी ना लगे, वो सिर्फ Wyatt Sick 6 ही कर सकती है। तो भाई यहाँ पे ये कुछ तीन थ्योरीज थी मेरी, आप लोग बताएं अगर आपके पास कोई और भी बढ़िया कमाल की थ्योरी है वो आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। तो Smackdown के बाद CM Punk दिखाई देते हैं कि भाई वो अरीना छोड़ के जा रहे हैं अपनी खुद की गाड़ी चला के, और ये बहुत फनी है because अगर CM Punk अपनी गाड़ी चला के खुद जा रहे हैं तो इसका कोई मतलब नहीं है उनको अटैक किया गया। लेकिन at the end of the day मुझे लगता है कि केफेब को भाई हमें मेंटेन करके रखना है। ऑब्वियसली हमें बात जानते हैं Smackdown देख के कोई CM Punk hospital में नहीं बैठे हैं, ये स्टोरी लाइन है। तो अगर आपको उस चीज़ से प्रॉब्लम है तो I don't know उसको कैसे सॉल्व करना चाहिए, लेकिन लोग ट्विटर पर बहुत हंगामा कर रहे हैं कि आखिर क्यों ये CM Punk अपनी गाड़ी खुद चला के जा रहा है। I know कि अगर इसको और भी ज़्यादा डेप्थ में उनको दिखाना हो तो CM Punk को मे भी कोई और लेके जा रहा हो कार में, वो दिखाया जा सकता है, बट स्टिल लोग बोलेंगे कि ये तो हॉस्पिटल गया था, अब क्या हो गया। तो ये एक चीज़ थी जो कि Smackdown के बाद हमें देखने को मिली। इसके अलावा Drew McIntyre वापस आ चुके हैं सोशल मीडिया पे। इससे पता लगता है कि जिस बंदे को सोशल मीडिया का अवार्ड मिला वो दूर नहीं रह सकता ज़्यादा टाइम सोशल मीडिया से, राइट। तो Drew McIntyre ने जाते ही इस अटैक के बाद अपने अकाउंट को जो है वो रीएक्टिवेट करा और CM Punk को ट्रॉल करना स्टार्ट कर दिया। अपनी डिस्प्ले पिक्चर में CM Punk की खून वाली फोटो लगा दी और उनको ट्रॉल कर रहे हैं वापस से सोशल मीडिया पे। तो सुधरता नहीं है एक बंदा एक बार अगर बिगड़ जाए, उसको अगर उसी चीज़ की लत लग जाए। और Drew McIntyre is obsessed with CM Punk, ये बात हम जानते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है कि the bracelet, और मैंने आप लोगों से पूछा था, कुछ लोगों ने कमेंट्स में बताया था और आप बिल्कुल ठीक थे कि जो ब्रेसलेट CM Punk के हाथ से निकाल के Drew McIntyre ने अपनी जेब में रखा था, उस ब्रेसलेट के ऊपर नाम था एजे ली, यानी कि एजे लिखा था, और लैरी जो कि हैं CM Punk के डॉग, जो कि उनके ऑलमोस्ट बच्चे की तरह हैं, उनको अपना बच्चा ही मानते हैं। रियल लाइफ में हम बहुत बार CM Punk की तरफ से बात सुन चुके हैं। तो इस फ्यूड की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली अभी तक क्या चल रहा है कि हर एक बंदे को, यानी कि ड्रू और पंक दोनों को एक दूसरे के ऊपर ना एक एडवांटेज लेने में बहुत मजा आता है। अगर कोई किसी एक का बुरा कर देता है तो दूसरे को और ज़्यादा बुरा करना पड़ता है। बिल्कुल स्कूल लेवल की फ्यूड चल रही है, जो स्कूल में लड़ाइयाँ होती थी, लेकिन मस्त तरीके से दिखाया जा रहा है because वो पर्सनल हीट जो है ना इसके पीछे, वो प्रोफेशनल रेसलिंग को कमाल बनाती है। इसके अलावा यहाँ पे मैंने लिखा है कि भाई Drew McIntyre got screwed in his home और Punk got destroyed in his, यानी कि ये जो होम टाउन वाला रिवेंज था वो तो Drew McIntyre ने कंप्लीट कर लिया, लेकिन जबकि स्टेक्स थोड़े लो थे, वो बेस्ट पॉसिबल रिवेंज था जो Drew McIntyre ले सकते थे, और वो था CM Punk को डिस्ट्रॉय कर देना in his home town of Chicago Illinois. और अब CM Punk की अगर हम बात करें, ये एक ऐसे स्पेस में लीड करता है CM Punk को कि जब उनका रिटर्न होगा तो तभी हो सकता है जब वो क्लियर्ड हो।
और उसी चीज़ के लिए वो Smackdown पे आए थे। अगर पॉल हेमन वहाँ पे इंटरप्ट नहीं करते CM Punk को उस प्रोमो में, तो मे बी CM Punk हमको बता देते कि क्या वो क्लियर्ड हैं या फिर नहीं हैं, या कब क्लियर होंगे फॉर हिज मैच या फिर when he comes back in the ring. लेकिन वो चीज़ हमें कभी जानने को नहीं मिली। तो अनाउंसमेंट होनी थी जो कि हुई नहीं, लेकिन ऑब्वियसली ये बात हम जानते हैं अगर वो क्लियर्ड होते भी तो भी भाई वो स्टोरी लाइन में अब वापस क्लियर्ड नहीं है, बिकॉज इस अटैक के बाद अगर एक हफ्ते बाद ही कोई क्लियर हो जाए तो वो अटैक की जो मतलब वैल्यू है ना, जो लेवल पे वो अटैक दिखाया गया वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, तो वो कोई भी नहीं देखना चाहता। तो मंडे नाइट रॉ होगी कल, जिसको हम ऑब्वियसली लाइव होते ही ख़त्म करके उसको रिव्यू में डिस्कस करेंगे। लेकिन Drew McIntyre वहाँ पे आने वाले हैं मंडे नाइट रॉ में, लेकिन I think CM Punk भी वहाँ पे आ सकते हैं। What will I like to see, क्या मैं देखना चाहूँगा वो पुराना डब्ल्यू डब्ल्यू का old school live via satellite type कुछ, जहाँ CM Punk बैठे हैं कहीं अपने घर में, पूरे चोट चोट हो रखे हैं और वहीं से वो अपना प्रोमो कट करें, वैसा कुछ मैं देखना चाहूँगा। वो पुराने टाइम में शॉन माइकल्स टाइप प्रोमो या फिर जो रॉक ने एक टाइम पे प्रोमोस कट किए थे लाइव विया सैटेलाइट, वो चीज़ मैं देखना चाहता हूँ। जबकि आजकल की डेट में सैटेलाइट नहीं तो वो माइक्रोसॉफ्ट टीम से आ जाएंगे, सैटेलाइट की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन I think इस फ्यूड को और भी ज़्यादा अब पर्सनल बनाने के लिए इसको धीरे धीरे ही चलाना पड़ेगा आगे। Drew McIntyre Monday Night Raw पे आके अपनी इंटेंशंस क्लियर करेंगे और मे बी वो CM Punk को चैलेंज करेंगे एक मैच के लिए, लेकिन because CM Punk clear नहीं है मनी इन द बैंक के लिए, तो समर स्लैम होगी एक ऑब्वियस रोल। लेकिन गाइज आपको मैं अपडेट दे दूं कि अभी तक क्लियर कहीं पे रिपोर्ट नहीं आई कि CM Punk will be ready for SummerSlam. WWE उम्मीद कर रही है, होपफुल है कि CM Punk क्लियर हो जाएंगे समर स्लैम तक, लेकिन इसका कोई प्रूफ नहीं है, अभी तक कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं आई जिसने बोला है कि doctors have cleared CM Punk. तो उसके लिए जो है हमें वेट करना पड़ेगा उस रिपोर्ट को, अभी हमें कोई ऐसा कुछ सुनने को मिला है नहीं। तो ये लीड करेगी समर स्लैम में, इनका पहला मैच होगा जो कि काफ़ी हद तक मुझे लगता है पॉसिबल है। और उसके बाद अगला match Bash at Berlin, because वहाँ पे जो होने वाला है पेपर व्यू जर्मनी के अंदर, वो एक परफेक्ट मैच होगा इन दोनों के लिए, परफेक्ट क्राउड के अंडर। और वो इनका सेकंड मैच होगा जो कि एक बढ़िया मैच रहने वाला है। लेकिन जो थर्ड मैच होगा लीड करेगा फाइनली अक्टूबर के अंदर वो बैड ब्लड में हेल इन अ सेल मैच, जिसके रूमर्स ऑलरेडी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। तो ये पेपर व्यू कैलेंडर की जो डेट्स हैं वो इधर उधर ज़रूर हो सकती हैं, लेकिन I don't think कि CM Punk versus Drew McIntyre दो मैच में, I don't even know कि तीन मैच भी इनफ रहेंगे इस स्टोरी लाइन के लिए। मैं चाहूंगा ये ऑल द वे रेसलमेनिया तक चलती रहे, और अगर इसके अंदर टाइटल भी इन्वॉल्व करा जा सकता है, जैसे कि मैंने पहले बोला वर्ल्ड चैंपियनशिप अगर गुंथर के पास भी है, Gunther, Seth Rollins, Drew McIntyre, CM Punk, ये सारे लोग रिवॉल्व कर सकते हैं around the world heavyweight championship. तो आप लोग अपने ओपिनियंस बताएं मुझे कमेंट्स में, कौन सी थ्योरी इस अटैक के पीछे आपको सबसे ज़्यादा कन्विंस करती है और आपको क्या लगता है यहाँ से नेक्स्ट क्या है for Drew McIntyre and CM Punk. कल मंडे नाइट रॉ में काफ़ी सारे सवालों के जवाब हमें मिल जाएंगे। तब तक के लिए आप स्टे ट्यून्ड रहें, चैनल पर रिव्यू आपको जरूर मिलेगा गाइस। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना। Thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.